Hello students, welcome here again on my channel JANKARI HITT, myself Hit Abhilashi Sharma. आज हम बात करेंगे regarding very important topic of accountancy that is depreciation. Hindi में इसे मूल्यह्रास कहते हैं। इसके हम बात करेंगे इसके आज की वीडियो में प्रैक्टिकल प्रॉब्लम और numerical problem regarding straight line method. और इसमें सबसे बड़ी बात जिस पर ध्यान दिया जाएगा, more than one fix assets are involved. जब एक से ज़्यादा जो fixedassets हैं वो शामिल हो, उन पर depreciation कैसे कैलकुलेट करते हैं। Let's move ahead. कुछ अलर्ट, ये ध्यान रखें कि वीडियो को फुल स्क्रीन करके देखें अपने डिवाइस पर, जो भी डिवाइस आप यूज कर रहे हो, और शुरू से लेकर एंड तक देखें तो आपको मैक्सिमम कंटेंट और पूरी जानकारी आप प्राप्त कर सकेंगे। ईयरफोन और हेडफोन का यूज करेंगे तो कॉन्सेप्ट क्लियरली आपको सुनाई भी देगा। तो एक बात बताऊं, जैसे कुछ क्वेश्चन है depreciation के regarding, what is depreciation, what are the methods of depreciation, numerical और practical problems with one fix assets and more than one fix asset with diminishing value method. ये सारे कॉन्सेप्ट मेरे इस चैनल पर ही A thirty one E P and A thirty two E P और ऐसे ही 31, 32 EH और EH हिंदी और पंजाबी वर्जन है उसमें ऑलरेडी है। आप वहां पर इन सारे जो क्वेरीज हैं इसके रिगार्डिंग आप वहां पर डिटेल्ड इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। तो आज की बात करते हैं। आज हमारा जो मेथड है वो है straight line method, जिसके दूसरे दो नाम हैं ओरिजिनल कॉस्ट मेथड और fixed installmentmethod. इसमें बात करेंगे हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स और we can say numerical problems when more than one assets involves in the different transactions of a business. सबसे पहले जिस मेथड की बात करते हैं ब्रीफली हम उसकी तरफ देखें। Straight line, ओरिजिनल कॉस्ट और fixed installmentmethod है क्या है। अंडर दिस मेथड, जैसे यहां पर मैंने क्लियरली लिखा है, under this method the value of fixed asset is reduced gradually over its useful life. A fixed proportion of original cost of asset is written off annually so that the time of asset is worn out, its book value is reduced to zero or residualvalue we can say estimated scrapevalue. इस बात को समझे ध्यान से। इस जो मेथड है straight line method में फिक्स एसेट की जितनी भी यूजफुल लाइफ है, एस्टिमेट हमें पता है वो एवरेज जो है 10 साल चलेगी, 5 साल चलेगी, उसकी जो भी यूजफुल लाइफ है उस फिक्स एसेट की, उसको एक फिक्स प्रोपोर्शन में हर साल उसकी वैल्यू कम हो जाती है। फिक्स प्रोपोर्शन में जो अमाउंट एक साल में आ गया उसी अमाउंट के साथ हर साल उसकी जो बुक वैल्यू है लगातार रिड्यूस होती चली जाती है। At the end of life बचेगा क्या जब उस एसेट की लाइफ खत्म होगी, यूजफुल लाइफ, उसकी जो बुक वैल्यू है वो जीरो रह जाएगी या उसकी scrapevalue जितनी भी है। scrapevalue मतलब जो उसका कबाड़ का मूल्य होगा लास्ट में जो बचेगा। ओके, एनुअल depreciation कैलकुलेट कैसे करते हैं इस मेथड में? Original cost of fixedassets, जो फिक्स एसेट की ओरिजिनल कॉस्ट है उस पर कैलकुलेट करते हैं। उसमें से क्या करते हैं, एस्टिमेटेड जो scrapevalue अगर है तो वो माइनस कर देते हैं, अगर नहीं है तो वही original cost of fixedassets, हो सकता है जीरो हो scrapevalue, और divided by estimated life value, life of asset in years, और उस एसेट की सालों में कितनी लाइफ है उस नंबर ऑफ ईयर्स के साथ उसको डिवाइड कर देते हैं। तो इन ब्रीफ फॉर्मूला क्या होना, D is equal to C minus S upon N. D उसकी सी, डी depreciation है, सी कॉस्ट है, एस उसकी scrapevalue है, एन क्या है, लाइफ इन ईयर्स। ओके, तो स्टूडेंट ब्रीफली हम देखें depreciation इस मेथड में कैलकुलेट कैसे करते हैं। Let a machinery bought for 1 lakh whose useful life has been estimated 5 year. After the expiry of useful life, the estimated scrap value will realize 25,000. Calculate depreciation with straight line method. सबसे पहले जो मैंने बातें बताई, कॉस्ट ऑफ मशीनरी जो है, फिक्स एसेट जो है वो मशीनरी है, वो 1 लाख है। एस्टिमेटेड लाइफ एन 5 ईयर है, scrapevalue एस है, कॉस्ट को हमने सी के साथ शो किया है। एनुअल depreciation कैलकुलेट कैसे करते हैं, formula is this one, C minus S upon N. 1 lakh जो उसकी कॉस्ट थी उसमें से 25,000 scrapevalue माइनस की, 75,000 आ गया, उसको 5 के साथ डिवाइड किया तो 15,000 रुपीज एनुअल depreciation होगी। ये ध्यान रखो, एनुअल है तो 15,000, अगर हाफ ईयर की है 6 मंथ की, उसके अकॉर्डिंगली प्रोपोर्शनेटली वो कम हो जाएगी, लेकिन हर साल 15,000 depreciation ही आने वाली है बुक्स में, ये ध्यान रखें। एक बात ध्यान रखें, ये जो depreciation है प्रोपोर्शन और परसेंटेज बेसिस पे भी हो सकती है, और ये भी पॉसिबिलिटी है कि कोई भी scrapevalue ना हो तो scrapevalue को जीरो मान लेंगे उस हालत में, लेकिन सारा का सारा बाकी कंटेंट उसी तरह से हम उसको रिजॉल्व करेंगे किसी भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम को depreciation निकालते हुए। तो अब कुछ बेसिक जर्नल एंट्रीज जो किसी भी मेथड में अडॉप्ट होती हैं। व्हेन एसेट परचेज, कोई भी एसेट परचेज की जाए, मान लो मशीनरी परचेज की है, फर्नीचर परचेज किया है, फर्नीचर और मशीनरी अकाउंट डेबिट या कोई और एसेट हो सकती है, asset account debit to bank account. जब उस पर हर साल depreciation चार्ज करनी है, then journal entry will be depreciation account debit to machinery और that fix asset जो भी इन्वॉल्व हो, उसकी वैल्यू कम होगी, उससे उसको क्रेडिट करेंगे, depreciation लॉस हो गया, और सारे के सारे depreciation का जो लॉस है वो प्रॉफिट एंड लॉस को हर साल ट्रांसफर कर देते हैं। When depreciation transfer to profit and loss account, entry के बन जाएगी profit and loss account debit to depreciation account.
अगर किसी साल किसी फिक्स एसेट को सेल आउट किया जाए तो उस पर प्रॉफिट या लॉस कुछ भी हो सकता है। अगर लॉस होगा तो ये वाली जर्नल एंट्री बनेगी, जब उसको सेल करेंगे bank account debit, profit and loss account debit to asset account, और अगर प्रॉफिट होगा तो bank account debit to asset account to profit and loss account. इस ढंग से जर्नलाइज फॉर्मेट होता है किसी भी मेथड में depreciation का। तो आगे आज का जो मेन प्रॉब्लम है, जो हम straight line method कर रहे हैं, उसमें एक कंप्लीट क्वेश्चन देखते हैं जब more than one fix asset involve. ध्यान से पहली बात ध्यान रखें स्टूडेंट, सारा क्वेश्चन को डिटेल में पढ़ें, डेट, उसकी अमाउंट और जो जिस ढंग से depreciation चार्ज करनी है वो सारा कुछ ध्यान से पढ़ना होता है numerical क्वेश्चन करते हुए। On 1 April 2017, Sujit purchased furniture costing 45,000. It's estimated, it is estimated that its life is 10 years and at the end of which it will fetch 5,000 from scrap. Sujit ने फर्नीचर परचेज किया 45,000 का, उसकी एस्टिमेटेड लाइफ 10 साल है और 10 साल बाद एस्टिमेटेड जो scrapevalue है, जिसको residualvalue भी कह सकते हैं, वो 5000 मिल सकता है, ऐसा अंदाजा है। On 1 April 2018, next year, another furniture of rupees 9,500 was with residualvalue 500, एक और फर्नीचर परचेज किया, and one more for 8,400 with scrap value 400 on 1st October 2020, both of 10 year life has been added in business. एक और फर्नीचर परचेज कर लिया 8,400 का, जिसकी scrapevalue 400 है 1 अक्टूबर 2020 को, और दोनों इन दोनों की जो लाइफ है वो 10 साल है एस्टिमेटेड। दोनों को बिजनेस में एड अप किया, मींस परचेज कर लिया। Show the furniture account with fixed installment method for first 4 year. 4 साल का अकाउंट बनाना है भी fixed installmentmethod के साथ, straight line method भी कह सकते हैं इसको। When books are closed on 31st March every year, हर साल 31 मार्च को बुक्स क्लोज हो रही हैं। ये सारा बेसिक कंटेंट है। अब इनको लेके चलते हैं हम। सबसे पहले स्टूडेंट्स, तीन जो अलग-अलग फर्नीचर परचेज किया उन पर depreciation कैसे कैलकुलेट करेंगे इस मेथड में। सबसे पहले जो फर्स्ट मशीन परचेज की थी उसकी कॉस्ट 45,000 है। ये मैंने ऊपर भी आपकी सुविधा के लिए फिर से क्वेश्चन लिखा है। एस्टिमेटेड लाइफ जो एन है उसकी 10 ईयर है और at the end of life fetch 5000, उसकी scrapevalue एस कितनी है 5000। Depreciation का मेथड क्या है, D is equal to C minus S upon N. 45,000 में से 5,000 माइनस किए 40,000 आ गया, 10 के साथ डिवाइड किया 4,000 एनुअल depreciation हो गई है। ये हर साल हम 4,000 ही शो करेंगे अगर वो फुल ईयर बिजनेस में होती है। सेकंड फर्नीचर फिर परचेज किया 1 अप्रैल 2018 को 9,500 का, residualvalue 500 है और उसकी एस्टिमेटेड लाइफ 10 साल है। तो क्या बना 9,500 कॉस्ट, एस क्या होगी scrape value 500, N number of years कितने हो गए 10 ईयर जो एस्टिमेटेड लाइफ है। फॉर्मूला लगाया 9500 में से जब 500, 9500 जब 500 माइनस किए 10 के साथ डिवाइड किया तो 900 रुपीज उसकी depreciation आ गई।
नेक्स्ट इसी तरह से थर्ड जो फर्नीचर परचेज की है वो हमने परचेज किया इस बिजनेस में फर्स्ट अक्टूबर 2019 को। कॉस्ट है उसकी 8400, scrapevalue 400, एन जो नंबर ऑफ ईयर्स उसकी लाइफ है 10 ईयर। फॉर्मूला यही लगाया, C minus S upon N, 8400 में से 400 माइनस किए, 10 के साथ डिवाइड किया, एनुअल depreciation 400 आ गई। अगर जैसे ये फर्नीचर है फर्स्ट अक्टूबर को परचेज किया है तो थर्टी फर्स्ट मार्च तक 6 मंथ बिजनेस में रहा, 2019 की बात करें तो। तो इस हालत में ध्यान रखना होगा कि हाफ ईयरली depreciation आ जाएगी, फुल ईयर एनुअल depreciation 800 है तो 6 मंथ की कितनी होगी 400। तो हमने जो तीन फर्नीचर परचेज किए हैं उनको अलग-अलग आइडेंटिफिकेशन देने के लिए वो इजी वे होता है, एफ वन, एफ टू और एफ थ्री नाम दे दिया। पहले पे एनुअल depreciation 4000 कैलकुलेट की थी, सेकंड पे 900, थर्ड पे depreciation कैलकुलेट किया एनुअल 800 और 6 मंथ की वो कितनी है 400। 6 मंथ की तो हम किसी की भी कैलकुलेट कर देते हैं, जो एनुअल है उसको हाफ कर देंगे। ओके, नेक्स्ट स्टूडेंट, अब बात करते हैं फर्नीचर अकाउंट बनेगा कैसे। सबसे पहले वो फर्नीचर परचेज किया, furniture account debit to bank F one, first furniture जो परचेज किया 4500 का। अब उस पर depreciation आएगी हर साल at the end of year thirty first March 2018, क्योंकि फर्स्ट अप्रैल से लेकर नेक्स्ट ईयर के थर्टी फर्स्ट मार्च तक पूरा साल बन रहा है, तो थर्टी फर्स्ट मार्च को एफ वन पे जो depreciation मैंने पहले भी कैलकुलेट की थी वर्किंग नोट में, यहाँ भी देख लो वही C minus S upon N का हमने फॉर्मूला लगाया, depreciation आ गई 4000। साल के एंड में थर्टी फर्स्ट मार्च को ही इसका बैलेंस निकालेंगे क्योंकि साल क्लोज हो रहा है वो, बाय बैलेंस कैरी डाउन। ध्यान से देखो at the beginning of year उस फर्नीचर की वैल्यू 45,000 थी, उसमें से 4,000 जो depreciation है वो हमने माइनस कर दी, फर्नीचर की वैल्यू रह गई 41,000। दोनों साइड का टोटल 45,000 लगाया और first year complete. Same balance next year के स्टार्ट में एज अ ओपनिंग बैलेंस हमने ब्रॉट डाउन कर लिया 2018 to balance brought down F one forty one thousand, that is the complete first year. Second year में क्या हुआ स्टूडेंट, सेकंड ईयर में फर्स्ट अप्रैल को ही एक और फर्नीचर परचेज किया, टू बैंक एफ टू परचेज। ये देखो ध्यान से ऊपर क्वेश्चन में है 9500 का जिसकी residualvalue 500 थी, to bank F two purchase 9500। By depreciation उसी तरह से depreciation चार्ज करेंगे, आप दो फर्नीचर हो गए हैं, एफ वन पे तो वही 4000 जैसे यहां पर देखो ध्यान से पिछले साल हमने कैलकुलेट किया था, सेम इस वर्ष भी हम एफ टू पे जो depreciation कैलकुलेट करेंगे C minus S upon N के साथ 900, पूरे ईयर की जो depreciation कितनी बनी 4900, दोनों को ऐड करिया। उसके बाद दोनों फर्नीचर का बैलेंस निकालेंगे थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 को। अब दो फर्नीचर हो गए at the end of year, F one और एफ टू। एफ वन का इस वर्ष के आरंभ में बैलेंस था 41,000 और उस पर depreciation वही 4,000 माइनस की, तो उसकी वैल्यू कितनी रहेगी, बुक वैल्यू 37,000।
F2 जो दूसरा फर्नीचर है वो इसी वर्ष परचेज किया 9500 में, उस पर depreciation कितनी है 900 माइनस की, तो उसकी बुक वैल्यू रहेगी 8600 at the end of year. अब दोनों को ऐड किया 37,000 और 8600 को, तो बिजनेस में जो फर्नीचर है टोटल 45,600 का रह गया। दोनों साइड का टोटल हो गया 50,500। ये कंप्लीट सेकेंड ईयर हो गया। अब डियर स्टूडेंट ध्यान रखो, ये जो क्लोजिंग बैलेंस है दोनों फर्नीचर के, फर्स्ट अप्रैल 2019 को यही दोनों बैलेंस ओपनिंग बन जाएंगे 37,000 एंड 8,600, क्योंकि हमने 4 साल का अकाउंट तैयार करना है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे देखो क्या हुआ। उसके बाद एक और फर्नीचर परचेज किया और वो 2020 में परचेज किया। इसका मतलब थर्ड ईयर उसने कुछ भी परचेज नहीं किया। थर्ड ईयर सेम बैलेंस लेकर हम उसी तरह से depreciation शो करेंगे पूरे साल की। कैसे, ध्यान से देखो। थर्ड ईयर के बिगिनिंग में फर्स्ट अप्रैल को F1 और F2 का बैलेंस हमने ब्रॉट डाउन कर लिया, to balance brought down 37,000 and 8,600, total balance 45,600। अब at the end of year 2020 31 मार्च को depreciation चार्ज की, बाय depreciation F1 पर उसी तरह से 4,000, F2 पर 900, जैसे पहले हम कैलकुलेट कर चुके हैं सेकंड ईयर में, क्योंकि fixed installmentmethod है, depreciation की वैल्यू सेम रहेगी। टोटल depreciation होगी 4,900। अब दोनों फर्नीचर का बैलेंस निकालेंगे, F1 और F2 का balance. At the beginning of year 37,000 था F1 का, उसमें से 4,000 depreciation माइनस कर दी, तो हमारे पास जो F1 है उसकी बुक वैल्यू 33,000 रहेगी फर्नीचर की। जो F2 second furniture है उसकी at the beginning of year 8,600 balance था बुक वैल्यू, उसमें से F2 की जो depreciation है ये वाली 900 हमने माइनस कर दी, तो उसकी बुक वैल्यू रहेगी 7,700। तो हमारे पास at the end of third year जो दो टाइप के फर्नीचर है उनकी टोटल बुक वैल्यू 40,700 रह गई। दोनों तरफ का टोटल किया 45,600। बैलेंसिंग करने के बाद उसके बाद इस बैलेंस को जो क्लोजिंग बैलेंस है फोर्थ ईयर के बिगिनिंग में यही बैलेंस क्या बन जाएंगे, ओपनिंग बैलेंस। 2020 में फर्स्ट अप्रैल को to balance brought down F1 और F2 का यही बैलेंस 33,000 एंड 7,700 दोनों को हमने ब्रॉट डाउन कर लिया, 40,700 आ गया। इस साल क्या हुआ, फर्स्ट अक्टूबर को एक और मशीनरी ऐड की है 8,400 की, to bank F3 purchased 8,400। अब depreciation चार्ज करेंगे स्टूडेंट्स, ध्यान रखो दो तो फर्नीचर पहले वाले चल रहे हैं, एक और नया हो गया, अब तीन पे depreciation आएगी। F1 पे हम तीन बार कैलकुलेट कर चुके हैं 4000 depreciation, straightlinemethod है, सेम depreciation. F2 पे भी कैलकुलेट कर चुके हैं 900 जैसे यहां दिखाई थी थर्ड ईयर में, ध्यान से देखो ऊपर।
और F3 क्योंकि इसी साल ऐड हुआ है तो इस वर्ष इसकी depreciation आएगी 8400 माइनस 400 scrapevalue 10 के साथ डिवाइड किया तो वो 800 बन गई। लेकिन क्योंकि वो फर्स्ट अक्टूबर को ऐड हुआ है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक सिक्स मंथ बने तो उस पर हाफ ईयर की depreciation आएगी, इसलिए 800 का जब हाफ किया वो बन गया 400। 4000 ये वाले F1 की depreciation, 900 F2 की depreciation, 400 F3 की depreciation, तीनों को ऐड किया, टोटल depreciation बन गई 5300। अब फोर जो फोर्थ ईयर है उसका एंड आ गया थर्टी फर्स्ट मार्च को ही, उसका बैलेंस शो किया, by balance carry down not brought down, carry down हमने बैलेंस करना है यहाँ पे। F1, F2 और F3 का बैलेंस हमने लिखना है। जो F1 है उसकी वैल्यू थी बुक वैल्यू फोर्थ ईयर के बिगिनिंग में 33,000, 4,000 उसमें से depreciation माइनस की बुक वैल्यू रहेगी 29,000। सेकंड है जो F2 second furniture है उसकी साल के शुरू में वैल्यू थी 7,700, उसमें से 900 depreciation माइनस की, at the end of year 6,800 book value रह गई। F3 जो हमने परचेज किया था 8,400 में से, ध्यान रखो उस पर depreciation हाफ ईयर की कितनी आई 400, उसकी book value at the end of year होगी 8,000। तीनों depreciation को जब ऐड किया इन तीनों को, सॉरी बैलेंसेस को, तो तीनों का तीनों का टोटल बना 40,800। दोनों को ऐड किया, इस साइड का टोटल भी 49,100 आ गया, इसका भी 49,100। That is complete 4 year of furniture account. यही बैलेंस जब फिफ्थ ईयर में जाएंगे, ये जो F1, F2, F3 के बैलेंस है यही वहां पे ओपनिंग बैलेंस बन जाएंगे। अगर हम फिफ्थ ईयर का बनाना होता, हमने 4 ईयर का फर्नीचर अकाउंट बनाना था, वो बन गया। यह है कंप्लीट फर्नीचर अकाउंट। एक बात और से, हर साल जितनी भी depreciation होती है, अगर वो depreciation अकाउंट कहता है वो प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर होती है। पहले depreciation चार्ज करते हैं, उसकी एंट्री मैंने बताई आपको शुरू में, depreciation account debit to furniture. तो हर साल at the end of year ये एंट्री होगी depreciation account debit to furniture account to furniture account to furniture account to furniture account. पहले वर्ष की जो टोटल depreciation थी 4000 जितनी भी बन रही है, दूसरे वर्ष की दोनों टाइप के फर्नीचर को मिला के 4900, तीसरे जो वर्ष था उसमें भी 4900 और फोर्थ ईयर में जो depreciation बनी थी वो 5300। जितनी भी depreciation बनती है वो सारी की सारी हर वर्ष प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर होगी at the end of year. उसी तरह से 31 मार्च 2018 को by profit and loss account 4000, कोई बैलेंस नहीं है, कोई कैरी डाउन ब्रॉट डाउन नहीं है, अकाउंट क्लोज फर्स्ट ईयर का। सेकंड ईयर में भी जितनी depreciation शो की वो सारी की सारी प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर कर दी, by profit and loss account 4900, second year भी क्लोज। थर्ड ईयर में भी depreciation थी 4900, सारी की सारी प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर की 4900, अकाउंट क्लोज। फोर्थ ईयर में depreciation की थी 5300 टू फर्नीचर करके, सारी की सारी प्रॉफिट एंड लॉस को ट्रांसफर कर दी 5300 एंड 4 साल का जो depreciation अकाउंट है वो कंप्लीट। समझ लगी मेरी बात?
तो student, finally solved question we look like as, जब हम सारे क्वेश्चन को देखेंगे वो हमें इस तरह से दिखेगा। ये पहले दो साल का फर्नीचर अकाउंट हो गया, सारे बैलेंसेज आगे हमने ब्रॉड डाउन किए थर्ड फोर्थ ईयर का, फिर फर्नीचर अकाउंट ये बन गया, क्योंकि यहाँ शीट की प्रॉब्लम हो सकती है, आपका यही अकाउंट एक पेज पर भी आ सकता है करते हुए। इसका depreciation अकाउंट इस तरह से बनेगा। तो I think the whole concept is clear, आपको समझ आ गया होगा। जो भी कंटेंट आपको इस numerical से रिलेटेड क्लियर नहीं है, इस वीडियो के उस हिस्से में जाके दोबारा देखें, आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। I think now the whole concept will be quite clear. अगर कोई क्वेश्चन है आपका तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट दें, वहां पर मैं आपको जवाब देने की कोशिश करूंगा। Dear students, एक बात और, इस चैनल पर और बहुत सी वीडियो है कॉमर्स से रिलेटेड, कॉमर्स के डिफरेंट सब्जेक्ट्स, मोटिवेशनल वीडियोस, आप उनको भी देखें, आने वाली वीडियोस को भी देखते रहें। तब तक थैंक यू वेरी मच।